मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु। मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु।
जय यीशु की। aaj ki roti के कार्यक्रम के द्वारा ईश्वर के जीवंत वचनों को सुनने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के पहले पार्ट में हम लोग देखते हैं इजरायली जनता वो सच्चे ईश्वर को समझने में, जानने में और विश्वास करने में भूल जाती है, मार्ग से भटक जाती है और सच्चे ईश्वर की आराधना करने छोड़कर मूर्ति पूजा की ओर लौट जाती है। इस प्रकार से वो अपनी हृदय की कठोरता, हृदय की कठोरता दर्शाते हैं। ईश्वर ने सब कुछ किया उन इजरायली जनता के लिए, उसके बावजूद वो जनता हठधर्मी बनी रही, विद्रोह करती रही, मनमाना आचरण करती रही और ईश्वर के विरुद्ध जीवन बिताने लगी। और आज के सुसमाचार में हम सुनते हैं यहूदी जनता प्रभु यीशु को ना ही जान पाए, ना ही समझ पाए, ना ही विश्वास कर पाए कि यीशु ही मसीहा है, यीशु ही मुक्तिदाता है। उनके पास जरूर धर्म ग्रंथ जरूर था, लेकिन उस धर्म ग्रंथ के माध्यम से उस मसीहा जिसके बारे में उसी धर्म ग्रंथ में जिक्र किया गया है, उस बात को समझने में वो वंचित हो जाते हैं, क्योंकि <coughs> उनकी जो धारणा, सोच विचार से वो बाहर नहीं आ पाए, इसलिए धर्म ग्रंथ की सच्चाई वो स्वीकार नहीं कर पाए। आइए हम आज के सुसमाचार को पढ़ेंगे। संत यूहन्ना के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय 5 पद संख्या 31 से 47 तक। यीशु ने यहूदियों से कहा, यदि मैं अपने विषय में साक्ष्य दूं तो मेरा साक्ष्य मान्य नहीं है। कोई दूसरा मेरे विषय में साक्ष्य देता है और मैं जानता हूं कि वह मेरे विषय में जो साक्ष्य देता है वह मान्य है। तुम लोगों ने यूहन्ना से चु-, पूछवाया, उसने सत्य के संबंध में साक्ष्य दिया है। मुझे किसी मनुष्य के साक्ष्य की आवश्यकता नहीं। यह तो मैं इसलिए कहता हूं कि तुम लोग मुक्ति पा सको। यूहन्ना एक जलता और चमकता हुआ दीपक था। उसकी ज्योति में थोड़ी देर तक आनंद मनाना तुम लोगों को अच्छा लगा, परंतु मुझे जो साक्ष्य प्राप्त है वह यूहन्ना के साक्ष्य से भी महान है। पिता ने जो कार्य मुझे पूरा करने को सौंपा है, जो कार्य मैं करता हूँ, वे ही मेरे विषय में साक्ष्य देते हैं कि पिता ने मुझे भेजा है। पिता ने भी जिसने मुझे भेजा है मेरे विषय में साक्ष्य दिया है।
तुम लोगों ने ना तो कभी उसकी वाणी सुनी और ना उसका रूप ही देखा है। उसकी शिक्षा तुम लोगों के हृदय में घर नहीं कर सकी, क्योंकि तुम उसमें विश्वास नहीं करते जिसे उसने भेजा है। तुम लोग यह समझकर धर्म ग्रंथ का अनुशीलन करते हो कि उसमें तुम्हें अनंत जीवन का मार्ग मिलेगा। वही धर्म ग्रंथ मेरे विषय में साक्ष्य देता है। फिर भी तुम लोग जीवन प्राप्त करने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते। मैं मनुष्यों की ओर से सम्मान नहीं चाहता। मैं तुम लोगों के विषय में जानता हूँ कि तुम ईश्वर से प्रेम नहीं रखते। मैं अपने पिता के नाम पर आया हूँ, फिर भी तुम लोग मुझे स्वीकार नहीं करते। यदि कोई अपने ही नाम पर आए तो तुम, तुम लोग उसको स्वीकार करोगे। तुम लोग एक दूसरे से सम्मान चाहते हो और वह सम्मान, और वह सम्मान नहीं चाहते जो एकमात्र ईश्वर की ओर से आता है। तो तुम लोग कैसे विश्वास कर सकते हो? यह ना समझो कि मैं पिता के सामने तुम लोगों पर अभियोग लगाऊंगा। तुम पर अभियोग लगाने वाले तो मूसा हैं, जिन पर तुम भरोसा रखते हो। यदि तुम लोग मूसा पर विश्वास करते तो मुझ पर भी विश्वास करते, क्योंकि उन्होंने मेरे विषय में लिखा है। यदि तुम लोग उसके, उनके लेखों पर विश्वास नहीं करते तो मेरी शिक्षा पर कैसे विश्वास करोगे? प्रभु का सुसमाचार। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, प्रभु का वचन हम लोगों ने सुना। इस वचन के द्वारा व्याख्या की गई है, यहूदी जनता ना ही यूहन्ना बपतिस्ता के मार्गदर्शन के अनुसार यीशु को जान पाती, ना ही स्वयं यीशु की शिक्षा को ग्रहण कर पाती, ना ही उस धर्म ग्रंथ की जो व्याख्या की गई जिसके, जिसके बारे में वो बताते हमारे पास वो धर्म ग्रंथ है, उसके द्वारा उस मुक्तिदाता को, अ, हासिल कर पाती। कारण क्या है? कारण यह है कि इनके पास जो भी ज्ञान था, जो भी सोच था, जो भी धर्म शिक्षा थी, वो सही सच्चाई से, सच्चाई से हट कर थी। इसलिए सत्य को पा-, प्राप्त नहीं कर पाते, सत्य को नहीं पहचान पाते, वो गुमराह हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं और इस ताक में रहते हैं कि मुक्तिदाता और कोई है।
और इस प्रकार से आज के इस सुसमाचार में हम देखते हैं, लोग अपने हृदय की कठोरता के वजह से उस प्रभु के संदेश को, मुक्ति के संदेश को प्राप्त नहीं कर पाते। यूहन्ना बपतिस्ता ने अपना मिशन कार्य पूरा किया, लोगों को मुक्तिदाता को स्वीकार करने के लिए तैयार किया, पश्चाताप का संदेश सुनाया। वो स्वयं एक प्रकार का दीपक थे, जैसे प्रभु स्वयं बताते हैं, वो उस प्रकार का दीपक थे, लेकिन लोगों ने अंधकार में रहना ही पसंद किया। उसके उस ज्ञान को, अ, उसने जो लोगों को तैयार किया उसमें वो आना नहीं चाहते थे, यानी कि वो, वो उस दीपक के, उस रोशनी में नहीं आए, अंधकार में बने रहे। इसलिए यूहन्ना बपतिस्ता के प्रयास उनके जीवन में काम नहीं कर पाए, क्योंकि वो अपनी ही धारणा को लेकर चल रहे थे। अब प्रभु यीशु मसीह बताता है, प्रभु यीशु मसीह का इस धरती पर आने का मुख्य लक्ष्य, उद्देश्य यह था ईश्वर के राज्य को स्थापित करना और लोगों को उस ईश्वर के राज्य में शामिल होने के लिए एक प्रकार का बुलावा देना। और इस सिलसिले में प्रभु ने क्या किया, शैतान के राज्य को समाप्त कर, समाप्त करने की अपनी भूमिका को व्यक्त किया। प्रभु का मकसद ईश्वर के राज्य को स्थापित करना और शैतान के राज्य को समाप्त करना। इस बात को प्रभु ने इस बात को अपने जीवन के द्वारा, प्रचार प्रसार के द्वारा लोगों को समझाया। और मुख्य रूप से प्रभु, अ, सिखाता है, अ, पाप क्षमा का संदेश, जिससे कि, अ, प्यार, प्यार का संचालन वो कर सके। और आगे हम पढ़ते हैं, यहूदी जनता उस अपने धर्म ग्रंथ जिसके बारे में वो, वो अपना एक गर्व दिखाते हैं, व्यक्त करते हैं, उस धर्म ग्रंथ में उस मसीहा के बारे में जो लिखा था उस बात को जानने में, समझने में वो भूल कर बा-, कर बैठते हैं, जिस वजह से म-, मसीहा को नहीं जान पाते। इसलिए हर प्रकार का प्रयास इस यहूदी जनता को समझाने में, यहूदी जनता को उस ईश्वरीय, उस ज्योति को, अ, पाने में और उस मुक्तिदाता को स्वीकार करने में सारा प्रयास, अ, विफल हो जाता है, क्योंकि वो इस बात के लिए तैयार नहीं थे। They were not open to the truth, they were not ready to listen to the truth. इसलिए जो सच्चाई को जिसने अपनाया नहीं, स्वीकार नहीं किया, वो निश्चित रूप से वो सत्य के मार्ग पर नहीं आ पाते, नहीं सत्य को मान पाते, नहीं सत्य के द्वारा आज़ादी पाते हैं। इसलिए प्रभु इन सभी बातों को हमारे सम्मुख आज के दिन में रखते हुए हम सबों को सचेत करता है। हम उस यहूदियों के भांति या फिर इजरायली जनता के भांति हम लोग ऐसा व्यवहार ना करें, बल्कि उस धर्म ग्रंथ के द्वारा उस प्रभु मसीह को जानें, प्रभु मसीह का संदेश को ग्रहण करें और उस संदेश को ग्रहण करते हुए उसके द्वारा जो मुक्ति हम सबों के लिए ऑफर की गई है उस मुक्ति को हम सभी प्राप्त करें। और मुक्ति को प्राप्त करने के लिए वो सच्चे ईश्वर में विश्वास करना, उसकी आराधना करना, सच्चे पश्चाताप करना और प्रभु के संदेश के अनुरूप जीवन बिताना, ये बुलावा हम सबों को आज के दिन में दिया गया है। हम स्वीकार करें, इसके अनुसार जीवन बिताने के प्रयास करें, प्रभु से शक्ति सामर्थ्य मांगें। हम भी दुर्बल हैं इजरायली जनता के भांति, हम भी दुर्बल हैं यहूदी जनता के भांति। हम प्रार्थना करें कि हम सभी वो सत्य की खोज में लगे रहें, सत्य को पाएं और सत्य के द्वारा आज़ादी पाएं, मुक्ति पाएं, उद्धार पाएं। आमीन।